वैदि केश्टो केंद्र के सभी प्रीय जात्पों को हमारा प्यार भारा नमस्कार वैदिक एश्टो केंद्र में आप सभी का स्बागत है जात्को आघ हम बात कर रहे हैं आठ जुलाई के दैनिक राशी फिलकी और दैनिक पंचांगी सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आंट जुलाई के दैनिक पंचांगी शुकरवार का दिन है शुकल पक्षे नक्षेतर है चितरा नक्षेतर तिती है नौमी और दिशा शूल है पश्चिम दिशा अब हम बात करते हैं मेश राशी वाले जातकों के दैनिक राशी फल्की कई बाहर गूमने जाने का आप प्लान कर सकते हैं लेकिन खर्चों को लेकर के चिंता आपको सताएगी ऐसे में सब लोग प्लानिक करने से पहले ही इसाब किताब बैठा लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहीगा मेश राशी वाले जातकों का शुबरंग है संत्री और शुबंख है आठ रिशब राशी वाले जातक आपका जीवन साथी आपके लिए कुछ नया करने का प्रयास करेगा इसलिए आप भी उसे कुछ देने का प्रयास करें जिससे दोनों की बीच आपसी प्रेम और भी जादा बढ़े रिशव राशी वाले जातकों का शुबरंग है लाल और शुबंक है साथ मितुन राशी वाले जातक पारिवारिक समस्याओं की कारण आपका मन विचलित रह सकता है लेकिन बड़े बुज़र्गों की सला बहुत काम आएगी इसलिए उन्हें ध्यान से सुनें और वैसा ही करें मैतुन राशी वाले जातकों का शुबरंग है आस्मानी और शुबंग है एक करकराशी वाले जातक आज के दिन बाहर खाना खाने से बच्चे अन्य था आपको पेड़ दड़ की शिकात हो सकती है घर का बना पोश्टिक खाना ही आपको खाना चाहिए करकराशी वाले जातकों का शुबरंग है बैंगनी और शुबंग है छें सिंग राशी वाले जातक चातरों को पढ़ाई के किसी काम में समझसा होगी जिससे उनका मनुदास रहेगा ऐसे में अपनी सीनियर का मागदर्शन आपके बहुत अधिक काम आएगा सिंग राशी वाले जातकों का शुबरंग है सफेद और शुबंग है आंट कन्या राशी वाले जातक बिजनेस में अपने प्रतिद उन्दियों का साथ आपको मिलेगा और कोई अची डील होने की भी संभावना है कॉलिज की छातरों को किसी चीज की चिंता सताती रहेगी कन्या राशी वाले जातकों का शुबरंग है संत्री और शुबंग है दो तुला राशी वाले जातक ग्रहनियों के लिए आज का दिन शुब संकेत लेगर के आया है आज आपको काम कम रहेगा और कुछ नया करने का विज़ार आज आपके मन में आएगा तुला राशी वाले जातकों का शुबरंग है आसमानी और शुबंग है छें ब्रशिक राशी वाले जातक किसी काम से बाहर जाना हो सकता है लेकिन साथ ही अकेला पन भी आपको महसूस होगा ऐसे में किसी अपने से बात करें और थोड़ा समय उसके साथ व्यथित करें ब्रशिक राशी वाले जातकों का शुबरंग है पीला और शुबंग है तीन धनु राशी वाले जातक अपने पार्टनर से किसी बात को लेकर आपकी काह सुनी हो सकती है लेकिन इदी आप धैरे से काम लेंगे तो बाची जल्दी सुलच सकती है धनो राशी वाले जातकों का शुबरंग है काला और शुबंग है पाँच मकर राशी वाले जातक प्रॉपर्टी में आपने इदी पैसा इंवेस्ट गया हुआ तो उसका अलाब आपके पास आएगा ऐसे में उसके नज़र बना करके रखें और साथ ही किसी की साथ उसकी जादा डीटिल साजा करने से विया बचें मकर राशी वाले जातकों का शुबरंग है नीला और शुबंग है एक कुमराशी वाले जातक घर की बाते किसी बाहरे विक्ति को ना बताएं इन्ने था ये आपके लिए ही उल्टा पड़ जाएगा घर के सदेस्यों की बीच किसी पुरानी बात को लेकर मदवेद हो सकता है कुम राशी वाले जातकों का शुबरंग है सफेद और शुबंग है दूग मीन राशी वाले जातक ओफिस में एक टीम की तरह कारे करना आपके लिए बहतर सिद्ध होगा इसलिए काम को टीम में बाटे और फिर परणाम भी आपको अच्छा मिलेगा मीन राशी वाले जातकों का शुबरंग है नीला और शुबंग है साथ जातकों हमारा आज का दनिक राशी वाल यहां पर ही समापत होता है नमस्कार